बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, Assalamu Alaikum. कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है सब ठीक होंगे, खुश होंगे। Aaj Ham banaa rahe hain delicious chicken pulao, जो हम Shan ke masale se ready करेंगे। हाफ Shan का बिरयानी मसाला पैकेट लिया है, सिंधी बिरयानी मसाला लिया है। ऊपर मेंशन किया है लहसुन अदरक paste 2 tablespoon, biryani essence 2 teaspoon. 1 KG chicken है। थोड़ा सा फ्लेवर बिरयानी का ऐड करने के लिए हमने बिरयानी का पैकेट यूज़ किया है, जिसे हम हाफ यूज़ करेंगे। 2 अदद प्याज है स्लाइस में कट की हुई, 4 अदद tamatar हैं राउंड राउंड स्लाइस में कट किए हुए। नमक आपके टेस्ट के हिसाब से, 1 टेबल स्पून पिसा धनिया है, 1 tbsp red Chili flakes है और बिरयानी पैकेट। साबुत गरम मसाला है, दालचीनी के टुकड़े हैं 4 से 5, काली मिर्ची 8 अदद, लौंग 4 अदद, एक बड़ी इलायची, 2 हरी इलायची, हाफ टी स्पून ज़ीरा, podina और hari mirch. Podina हाफ गड्डी लिया है, मेरे पास सूखा हुआ था, आप फ्रेश यूज़ कर लीजिएगा। 1 Kg rice है हमारे पास, जिसे हम हाफ आवर के लिए पानी में सोक करके रखेंगे। दही है हाफ कप के बराबर। 2 Cup के करीब oil लेना है। Oil अच्छी तरह से गर्म हो जाए फिर इसमें साबुत गरम मसाला ऐड कर देंगे। गरम मसाले को 1 से 2 मिनट भूनना है, ज़्यादा नहीं पकाना, बिल्कुल जलाना नहीं है, सिर्फ इसकी स्मेल आना शुरू हो जाए फिर इसमें हम pyaj add कर देंगे। जी जनाब, हमने pyaj add कर दी है। Pyaj को लाइट ब्राउन होने तक पकाना है, डार्क ब्राउन नहीं करना, वरना वो बिल्कुल जलना शुरू हो जाएगी। और pyaj में मुस्तकिल चमचा चलाते रहना है जनाब, pyaj के पास से हिलना नहीं है वरना ये जल जाएगी। फुल फ्लेम पे इसे ब्राउन करना है। देखिए ब्राउन होना शुरू हो गई है pyaj और ये ब्राउन हो चुकी है। अब इसमें हम pyaj brown हो चुकी है, अब इसमें tamatar और सारे स्पाइसेस एक साथ ऐड कर देने हैं। बिरयानी मसाला भी नहीं डालना। आधा गिलास के करीब पानी डालना है इसमें, ताकि मसाला अच्छी तरह से भुन जाए, नीचे जले नहीं। मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है। अब इसमें chicken ऐड कर दें। अगर आपको पसंद है तो आप इसमें aalu add कर दें। हमारे घर में सबके बहुत फेवरेट हैं, इसलिए हमें ऐड करने पड़ते हैं। अगर आप लोग को नहीं पसंद तो आप इसे स्किप कर दें। अब इसे में हम बिरयानी मसाला ऐड कर देंगे ताकि वो भी अच्छी तरह से पक जाए, भुन जाए।
अच्छी तरह से मिक्स करना है। Mix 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 mix. अब इसमें एक गिलास के करीब पानी ऐड करना है ताकि चिकन और आलू गल जाए। पानी ऐड नहीं करेंगे तो नीचे जलना शुरू हो जाएगा। इसमें बॉयल आया और इसको ढक्कन ढक दिया। जी, ढक्कन हमने खोला तो आलू और चिकन गल चुके हैं। अब इसमें हमें दही, podina, hari मिर्चें ऐड करनी है। हरी मिर्चें बीच से चाक कर ली हैं हमने। अब इसे फुल फ्लेम पे हल्के हाथों से भूनना है, इसका पानी खुश्क करना है। ज़्यादा इधर उधर चमचे उल्टे सीधे नहीं चलाने वरना चिकन घुल जाएगी। बहुत प्यार के साथ। अब इसमें एसेंस ऐड कर देंगे। मसाला हमारा भुन चुका है। चूल्हा बंद करने के बाद हमें बिरयानी एसेंस इसमें डालना है। अब इसमें हमें चावल ऐड कर देने हैं। हमने हाफ आवर के लिए चावल को सोक करके रखा था। पहले इसमें सारे चावल डालने हैं, फिर इसमें पानी ऐड करना है। पानी का हिसाब कुछ यूँ है, एक गिलास चावल होता है तो उसमें दो गिलास पानी डलता है। पानी हमेशा चावल से डबल डलता है। हमने चार गिलास के करीब चावल लिए थे, वन के जी चार गिलास, तो इसमें हमने आठ गिलास पानी डाला है। अब इस पॉइंट पे आप इसके नमक टेस्ट कर लीजिए, अगर आपको कम लगे तो डाल लीजिएगा। मैंने हाफ टी स्पून और ऐड किया था। अब इसमें बॉयल आने का वेट करेंगे। इसमें नींबू स्प्रिंकल कर देंगे ताकि चावल हमारे फप्पा ना बन जाएं, घुट ना जाएं। हाफ नींबू ऐड किया था, छोटा हो तो एक नींबू ले लीजिएगा, थोड़ा बड़ा नींबू था तो मैंने एक ऐड किया था। चावल का पानी खुश्क हो चुका है। अब इसे हम दम पे रखेंगे। इसमें ज़र्दा कलर ऐड करेंगे, वन टीस्पून के बराबर ज़र्दा कलर ऐड कर देंगे। अब इसे हम दस मिनट के लिए दम पे रख देंगे। ये देखिए जनाब, दस मिनट के बाद अब इसे हम चलाएंगे, ऊपर नीचे करेंगे बहुत प्यार से, बहुत हल्के हाथ से। चावल गल चुके हैं, आलू गल चुका है, चिकन भी गल चुका है। सर्विंग के लिए बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। तो देर किस बात की है, जल्दी जल्दी से बनाइए, खाइए, फीडबैक करिए, कमेंट्स करके बताइए। रेसिपी अच्छी लगे तो कमेंट्स कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। ये देखिए जनाब, हमने डिश आउट कर दिया है, कितने अच्छे लग रहे हैं। बिल्कुल खिला खिला चावल बना है, बिल्कुल परफेक्ट बना है। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, इससे मेरे आने वाली हर रेसिपी आपको सबसे पहले मिल जाएगी। ट्राई ज़रूर करिएगा, कमेंट्स करके बताइएगा कैसी लगी आज की रेसिपी। इसे रायता सलाद के साथ सर्व कीजिए, बहुत टेस्टी यमी बनते हैं। Thanks for watching. Allah हाफिज़।